हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है best WooCommerce hosting. तो दोस्तों अगर आप प्लान कर रहे हैं एक अमेज़न या फ्लिपकार्ट जैसी ई कॉमर्स वेबसाइट बनाने का, तो गाइज आज की इस वीडियो में आपको सजेस्ट करूंगा सबसे कमाल का WooCommerce hosting, और साथ में एक डिस्काउंट लिंक भी प्रोवाइड करूंगा जो कि आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जहां से जाके परचेस करने से आपको मिलेगा टोटल 75% का डिस्काउंट, जिसमें 65% का डिस्काउंट आपको कंपनी प्रोवाइड करती है और एक्स्ट्रा 10% का डिस्काउंट आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलेगा। और गाइस इसके अलावा आपको मिलेगा free domain, free SSL, Cloudflare का प्रीमियम सीडीएन, और इसके अलावा आपको मिलेगा अनलिमिटेड बैंडविड्थ और अनलिमिटेड एसएसडी स्टोरेज भी। तो गाइस इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करें, आप जल्दी कर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस, ताकि जब मैं कोई वीडियो बनाऊं नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए इसी डिस्काउंट लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तब आप पहुंच जाएंगे इस वेबसाइट पर, जो कि है Hostinger डॉट इन। अब गाइस यहां पर हम बात करने जा रहे हैं WooCommerce hosting की। तो ये जो डिस्काउंट लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रहा हूं, इसके थ्रू अगर आप परचेस करते हैं तो आपको मिलेगा 75% का डिस्काउंट, ठीक है, और साथ में आपको फ्री डोमेन मिलेगा। अब इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमें समझना यह है कि WooCommerce hosting एक्चुअल में होता क्या है, है ना, WooCommerce hosting की जरूरत कहां पड़ रही है, ये सब चीजें समझना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, और उसके बाद खरीदने के बारे में हमें सोचना है, ठीक है, कि कौन सा प्लान खरीदना है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए अब WooCommerce hosting के नाम पे एक अलग होस्टिंग प्लान बहुत सारी कंपनियां जो है सेल करना शुरू किया है सभी ने, ठीक है। अब यहां पर एग्जैक्टली वो WooCommerce hosting के नाम पे जो हमें मिल रहा है वो क्या चीज होती है मैं आपको बताता हूं। देखो, एक होता है शेयर्ड होस्टिंग, दूसरा होता है वर्डप्रेस होस्टिंग, तीसरा होता है मैनेज वर्डप्रेस होस्टिंग और WooCommerce hosting, VPS hosting, cloud hosting, dedicated hosting, ये सब चीजें जो है चलती रहती है। अब यहाँ पे जो सबसे सस्ता वाला प्लान होता है वो से हम कहते हैं शेयर्ड होस्टिंग, ठीक है, जो कि ये वेब होस्टिंग है होस्टिंगर में सबसे ज्यादा लोग यही लेते हैं। इसके ऊपर ज्यादा जाने वाले लोगों की काउंटिंग बहुत कम होती है। जो लोग सीरियसली कुछ काम करते हैं वो लोग लेते हैं क्लाउड होस्टिंग, ठीक है। अब इसके बीच में वर्डप्रेस होस्टिंग आता है जिसकी पावर शेयर्ड होस्टिंग से काफी ज्यादा होती है, ठीक है। अब इस वर्डप्रेस और क्लाउड होस्टिंग के बीच में दो तरह की होस्टिंग आती है, एक होता है मैनेज्ड वर्डप्रेस होस्टिंग और दूसरा होता है WooCommerce hosting, ठीक है। अब मैनेज्ड वर्डप्रेस होस्टिंग तो मैं मानता हूं एक बहुत बड़ी चीज है, डेफिनेटली एक बहुत बड़ी चीज है, क्योंकि यहां पर आपको वर्डप्रेस वेबसाइट्स के लिए एक्स्ट्रा फीचर्स और एक्स्ट्रा पावर दिया जाता है, ठीक है। तो इसलिए मैनेज वर्डप्रेस होस्टिंग बेचने वाली ऐसी बहुत सारी कंपनियां हैं जो महीने के हजारों रुपए लेती है, मतलब एक महीने के पच्चीस हजार रुपए लेने वाली कंपनियां भी एग्जिस्ट करती है, ठीक है। अगर हम बात करें मैनेज वर्डप्रेस होस्टिंग की, ठीक है, क्योंकि वो एक अलग लेवल का सर्वर और अलग लेवल का जो परफॉर्मेंस है वो हमें प्रोवाइड करवाता है। तो बहुत बड़े बड़े एमएनसीज जो होती है वो मैनेज वर्डप्रेस होस्टिंग लेती है बड़े बड़ी कंपनियों से, जैसे किंस्टा जैसी कंपनियां जो होती है वो प्रॉपर मैनेज वर्डप्रेस होस्टिंग हमें प्रोवाइड कराती है, और डब्ल्यूपीएक्स जैसी कंपनियां हैं जो हमें मैनेज मैंने मेरे पास खुद के पास भी है मैनेज वर्डप्रेस होस्टिंग WPX का, ठीक है। जब मुझे अपना मेन ब्लॉग पे काम करना होता है तो डेफिनेटली मैं या तो होस्टिंगर का क्लाउड होस्टिंग यूज करता हूँ या फिर मैनेज वर्डप्रेस होस्टिंग यूज करता हूँ WPX का, ठीक है। तो ये जो चीजें हैं मैं इसको ज्यादा प्रेफर करता हूँ। लेकिन अब इन सब के बीच में WooCommerce hosting नया आ गया जिसके अंदर हमें जो है एक ऐसा फीचर प्रोवाइड करा था जो वर्डप्रेस होस्टिंग की परफॉर्मेंस का बराबरी कर ले और कुछ थोड़े से WooCommerce के जो फीचर्स है उसके अंदर ऐड किए जाते हैं। लेकिन उसके लिए जो हमसे पैसा लिया जाता है वो वर्डप्रेस होस्टिंग से कहीं ज्यादा होता है, ठीक है, जबकि वर्डप्रेस होस्टिंग से कुछ भी एक्स्ट्रा उसके अंदर होता नहीं है। तो यहां पे पर्टिकुलरली इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको अगर एक WooCommerce वेबसाइट होस्ट करना है, है ना, तो आपको कौन सा प्लान लेना चाहिए। गाइस सीधा सीधा सिंपल प्लान है, इन सब झमेलों में आपको पड़ना ही नहीं है, है ना। सीधी सी बात है, अगर आप होस्टिंगर से होस्टिंग लेते हो तो सिंपली आप यहां से क्लाउड होस्टिंग ले लो। क्लाउड होस्टिंग जो है वो सबसे पावरफुल होस्टिंग माना जाता है, क्योंकि अगर आप इसकी प्राइसिंग को किसी भी कंपनी के WooCommerce hosting के साथ कंपेयर करोगे तो या तो उसके बराबरी का होगा या फिर उससे कम होगा, है ना। तो WooCommerce hosting से तो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है क्लाउड होस्टिंग होस्टिंगर का, है। अब यहां पर आपको वो सारे फीचर्स भी मिलेंगे जो आपको एक WooCommerce hosting में मिलना चाहिए, ठीक है। तो अब यहां पर हमें मिलता क्या है गाइस, देखो क्लाउड होस्टिंग जो होता है वो WooCommerce hosting से ज्यादा पावरफुल इसलिए होता है क्योंकि क्लाउड होस्टिंग एक्चुअल में एक सिंपल एक सिंगल सर्वर पे नहीं रखा जाता है, है ना। सिंगल सर्वर पे जब कोई होस्टिंग रखी जाती है तब उससे क्या होता है कि अगर उस सर्वर को कुछ भी प्रॉब्लम हुई तो जब तक कि या तो सब उस सर्वर का डाटा रिकवर करके दूसरे सर्वर में नहीं डालते या फिर उस सर्वर का जो है आ, उसको रिपेयर नहीं करते, तब तक हमारी जो साइट रहती है वो ऑफलाइन रहती है। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है सिंगल सर्वर पे चलने वाली साइटों का, जो कि ये शेयर्ड होस्टिंग, वर्डप्रेस होस्टिंग सब सिंगल सर्वर पे चलती है। हाँ, वो बात और है कि हमें कभी कोई तकलीफ, ज्यादातर केस में हमें कोई दिक्कत देखने को नहीं आती है, क्योंकि हम जब भी बड़ी कंपनियों से लेते हैं तो वो लोग उसको बहुत ही जल्दी जो है रिपेयर कर देते हैं, उसको ठीक कर देते हैं, हमारा जो इश्यू है उसको रिजॉल्व कर देते हैं। लेकिन अगर हम कोई आ, ऐसे लोगों से ले जो कि क्रैक यूज करते हैं, सी पैनल वगैरह, तो उनके केसेस में जो है वो लोग, उनके पास खुद का सर्वर नहीं होता है, वो भी किसी थर्ड पार्टी सर्वर लेते हैं, तो ऐसे में दिक्कतें आती रहती है शेयर्ड और वर्डप्रेस होस्टिंग में। लेकिन क्लाउड होस्टिंग में कभी भी ये दिक्कत नहीं आती, क्योंकि बहुत सारे सर्वर के एक नेटवर्क में आपकी वेबसाइट को रखा हुआ जाता है। तो उस केस में क्या होता है कि अगर मान लो एक सर्वर जल भी जाए, पूरा रिपेयर करने की हालत ही ना रहे, तो भी दूसरे सर्वर से उसी सेकंड में आपका जो साइट है चालू हो जाएगा, वो भी जल गया तो तीसरे चालू हो जाएगा, चौथे चालू होगा, ये चलता रहेगा, क्योंकि एक बहुत बड़े नेटवर्क में रखा जाता है आपकी वेबसाइट को। तो इसीलिए कहा जाता है कि क्लाउड होस्टिंग लो।
है ना। तो क्लाउड होस्टिंग यहाँ पर आपको WooCommerce फीचर्स भी प्रोवाइड करवाता है, तो इसलिए मेरा हाई रिकमेंडेशन रहता है कि आप जब भी WooCommerce hosting लेने के बारे में सोच रहे हो तो आपको सिंपली लेना चाहिए क्लाउड होस्टिंग होस्टिंगर से, क्योंकि यहाँ पर आपको वो सारा पावर मिलता है, सारे फीचर्स मिलते हैं जो कि होने चाहिए। अब क्या है वो चीजें, वो हम यहाँ पर देखेंगे। गाइस देखो, सबसे पहले ये है हमारा क्लाउड होस्टिंग का प्लान। हम आपने लिंक पे क्लिक कर लिया और उसके बाद यहाँ जा, जाना है होस्टिंग में और आपको क्लाउड होस्टिंग पे क्लिक कर देना है और ये वेबसाइट यहाँ पर पेज ओपन हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि होस्टिंगर ही क्यों? गाइस होस्टिंगर का अगर आप ये रिव्यू देख लोगे ना, यही बहुत है, ये जो चीज है यही बहुत है। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो रिव्यू होता है वो होता है होस्ट एडवाइस का, है ना, क्योंकि होस्ट एडवाइस के अंदर एक बंदा दूसरा रिव्यू डाल नहीं सकता, चाहे वो अच्छा डाले या खराब डाले, ठीक है, दोनों ही केसेस में वो दूसरा रिव्यू नहीं डाल सकता। और यहाँ पर ज्यादा रिव्यूज भी है, अगर हम गूगल की बात करें तो गूगल में कम रिव्यूज है, इसलिए 4.8 यहाँ पर आ गया है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे ज्यादा रिव्यू है, फिर भी यहाँ पर 4.5 का अच्छा खासा रिव्यू है आउट ऑफ 5, ठीक है। ज्यादा रिव्यू होंगे और उसके बाद भी रिव्यू अगर खराब ना हो, मतलब two four, two thousand four hundred sixteen यहाँ पर रिव्यूज है, फिर भी ये रिव्यू खराब नहीं हुए हैं, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे अच्छा खासा जो है आपको रेस्पॉन्स जो है होस्टिंगर का मिलता है। इसी वजह से लोग जो है अच्छा रिव्यू यहाँ पे कर रहे हैं। और कोई भी फीचर अच्छे होने से, प्राइस अच्छे होने से, इन सब चीजों से जो है अच्छा रिव्यू नहीं करता है। कस्टमर सपोर्ट, कस्टमर सपोर्ट जो मिलता है ना अच्छा वाला, तभी लोगों के मन में यूं लगता है कि चलो इस कंपनी के लिए तो एक अच्छा रिव्यू करना ही चाहिए, तब जाके लोग करते हैं। तो इससे पता चलता है कि होस्टिंगर का कस्टमर सपोर्ट कितना अच्छा है। मैं भी कभी अगर किसी कंपनी का रिव्यू डालता हूं तो सिर्फ और सिर्फ इस बेसिस पर डालता हूं कि मुझे सपोर्ट कैसा मिला। जब मैंने कस्टमर सपोर्ट पे कॉल किया या फिर चैट किया तो मुझे कित-, मेरे प्रॉब्लम को कब सॉल्व किया, कितने टाइम में सॉल्व किया, ठीक है, वो सब चीजों को ध्यान में रखते हुए मैं रिव्यू देता हूं। तो ये जो चीज होती है ना, ये दिखाता है कि इसका कस्टमर सपोर्ट कितना अच्छा है, है ना। बाकी सर्विस तो देखो डेफिनेटली क्लाउड होस्टिंग ले रहे हैं तो कोई दिक्कत तो आने वाली है नहीं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना कि हमको वेबसाइट बनाना नहीं आ रहा होता है, हमारे कुछ दिक्कत आ जाती है, तो वो प्रॉब्लम्स भी कंपनी सॉल्व करके देती है हमको, है ना। कंपनी को अगर आप कभी ट्राई करके देखना, कभी आपको कोई साइट पर कोई प्रॉब्लम आ रही होगी, आपने अगर होस्टिंगर से होस्टिंग ले रखी है और उस पर अगर आप वेबसाइट बना रहे हो, अगर आप वेबसाइट बनाते हो कोई भी दिक्कत अगर आपको आ गई तो एक बार कंपनी से चैट करके देखना, कंपनी आपके उस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करेगी, जबकि वो उनका काम नहीं है। उनका काम सिर्फ सर्वर से रिलेटेड काम को सॉल्व करना है। आपके वेबसाइट बनाने में आपको दिक्कत आती है तो आप वो बोल, उनको देखा जाए तो बोलना चाहिए कि आप अपने डेवलपर से सही कराओ, लेकिन एग्जैक्टली ऐसा नहीं करते, वो आपके इश्यूज को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करते हैं। तो ये जो चीज होती है ना, ये हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। खैर ये सब बातें हो गई साइड में, तो हम इसके मैं बताना चाहता था कि होस्टिंगर का इतना अच्छा वो रहता है कस्टमर सपोर्ट, तो वो चीज मैं आपको बताना चाहता था, ठीक है। होस्ट एडवाइस पे देखना, अभी 4.6 हो गया और बेटर हो गया है। अगर हम होस्ट एडवाइस में चेक करेंगे तो हमें और लास्ट में चेक करा दूंगा। अभी हम बात कर लेते हैं कि क्लाउड होस्टिंग के प्लान्स में हमें क्या-क्या चीजें देखने को मिलती है।
देखो क्लाउड होस्टिंग में सबसे पहली चीज, आप यहाँ पर तीन प्लान है आपके पास। तो यहाँ पर आपका अगर आप बिल्कुल बिल्कुल अगर आप बिगिनर है, ठीक है, आप देख सकते हो ई कॉमर्स वेबसाइट्स के लिए ये हो है ये प्लान। अगर आप बिल्कुल बिगिनर है तो आपको क्लाउड स्टार्टअप ले लेना चाहिए। सिंपली आंखें बंद करके क्लाउड स्टार्टअप आप ले लो, कोई इश्यू नहीं आने वाली, ठीक है, कहीं पर भी कोई दिक्कत आपको आएगी ही नहीं। दूसरी चीज, क्लाउड प्रोफेशनल है यहाँ पर। अगर आप किसी और होस्टिंग से, मतलब किसी और होस्टिंग मतलब वेब, वेब होस्टिंग, शेयर्ड होस्टिंग, ठीक है, मतलब आप वर्डप्रेस होस्टिंग से वगैरह आप अपग्रेड करना चाह रहे हो, आपको लगता है कि ठीक है मुझे आप थोड़ा सा और अपग्रेड करना है, तो आप क्लाउड होस्टिंग में जब आप आते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इतना अपग्रेड करने के बाद इस बारे में सोच ही रहे हो तो आप सीधे सीधे क्लाउड प्रोफेशनल में अपग्रेड करो, क्योंकि क्लाउड स्टार्टअप में आप अपग्रेड करो भी कभी ना तो भी आप पांच छह महीने के अंदर आपको वापस क्लाउड प्रोफेशनल में आना पड़ेगा। तो पांच छह महीने बाद आप ये पेमेंट करो, इससे अच्छा तो ये है कि आप अभी से ये पेमेंट करके लंबे टाइम के लिए आप जो है ये वाला प्लान ले लो, क्योंकि इसका जो रिन्यूअल रहता है वो ज्यादा रहता है, ठीक है। तो इस वजह से मैं कहूंगा कि जब भी आप क्लाउड होस्टिंग में अपग्रेड करते हो तो मेरे हिसाब से आपको क्लाउड प्रोफेशनल ले लेना चाहिए, ठीक है, इसमें आपका पैसा बहुत ज्यादा बचेगा। अब क्लाउड एंटरप्राइज मैं कहूंगा कि इंस्टीट्यूट्स, कॉलेजेस और जो एमएनसी कंपनीज है उनके लिए है, क्योंकि एमएनसी कंपनीज इसलिए क्योंकि उनका जो बड़े-बड़े क्लाइंट्स होते हैं बहुत ज्यादा ट्रैफिक आता है, तो इस वजह से बहुत ज्यादा मतलब बहुत ही ज्यादा, बहुत ज्यादा ट्रैफिक तो क्लाउड स्टार्टअप भी संभाल लेता है। मतलब अगर आप घंटे के पांच हजार व्यू तक अगर आ रहे हैं तो क्लाउड स्टार्टअप भी संभाल लेगा, घंटे के दस हजार व्यू तक आ रहे हैं तो क्लाउड प्रोफेशनल संभाल लेगा। लेकिन उससे जब ज्यादा आते हैं ना तो उस केस में क्लाउड का बहुत ज्यादा, क्लाउड एंटरप्राइज का बहुत ज्यादा वो रहता है, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है ट्वेल्व जीबी रैम और six core CPU. Mainly cloud hosting में जो चीजें देखनी होती है वो यही चीजें होती है। एक तो तीन जीबी रैम, टू कोर सीपीयू आपको इसमें मिलता है, छह जीबी रैम और फोर कोर सीपीयू आपको प्रोफेशनल में देखने को मिलता है, और जो क्लाउड एंटरप्राइज है इसमें आपको ट्वेल्व जीबी रैम और सिक्स कोर सीपीयू देखने को मिलता है। तो इसीलिए ये इसका कॉस्टिंग सबसे ज्यादा होती है, क्योंकि यहाँ पर आपको छह छह सीपीयू मिलते हैं और बारह जीबी रैम मिलता है, जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल है, बहुत ज्यादा पावरफुल है, है ना। क्योंकि अगर आप अपने बहुत सारे स्टूडेंट्स से, अगर आपके इंस्टीट्यूट में सबको आपको डोमेन और होस्टिंग देना है तो उस केस में ये वाला जो है सबसे बढ़िया रहेगा, क्योंकि उनमें से दो चार तो बच्चे ऐसे होंगे जो अच्छा खासा ट्रैफिक लेकर आएंगे लाखों में, तो वहां पर ये वाला होस्टिंग जो है वो काम आएगा आपकी रेपुटेशन को संभालने के लिए। अब अगर आप एक बिगिनर है, पहली बार आप क्लाउड होस्टिंग ले रहे हो, तो उस केस में मैं आपको कहूंगा कि ये वाला प्लान ले लो और इसके अंदर आप अपना WooCommerce hosting आराम से सेटअप कर सकते हो, कहीं भी कोई इश्यू नहीं आएगा। अब देख लेते हैं, यहाँ पर आप तीन सौ वेबसाइट होस्ट कर सकते हो, दो सौ जीबी का एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, और तीन जीबी रैम है, टू कोर सीपीयू है, डेली बैकअप मिल जाता है, और फ्री ईमेल आईडीज आपको मिल जाते हैं, अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिल जाता है, इतना अच्छा उतना ट्रैफिक हैंडल कर सकता है, फ्री डोमेन है, फ्री सीडीएन है, डेडिकेटेड आईपी मिल जाता है। अब WooCommerce के लिए क्या क्या मिलता है, एडवांस WooCommerce के लिए जितने भी फीचर्स चाहिए सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको WordPress multi site staging tool, ये सारी चीजें वर्डप्रेस होस्टिंग के अंदर जो जो फीचर्स होते हैं ना, जो स्टेजिंग टूल जैसा वर्डप्रेस होस्टिंग क्यों लेते हैं, क्योंकि उसके अंदर हमें जो मिलता है वो डेडिकेटेड सर्वर होता है और साथ में आपको यहाँ पे वर्डप्रेस का स्टेजिंग टूल भी देखने को मिल जाता है। तो यहाँ इसी वजह से आप लेते हैं और यहाँ पर आपको मल्टी साइट और स्टेजिंग टूल मिल जाता है, यानी कि वर्डप्रेस होस्टिंग के अंदर जो भी फीचर्स है वो सब कुछ आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है। और साथ में आपको मिल जाता है ऑब्जेक्ट कैशे, जो कि स्पीड को और ज्यादा बढ़ाता है आपकी साइट को। जब भी आप इसको ऑन करोगे तो आपकी स्पीड और ज्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। ऑब्जेक्ट कैशे को जो है आपको अपने होस्टिंगर के पैनल में जाके आप इसका एडजस्टमेंट कर सकते हो, ठीक है। ऑन डिमांड बैकअप मिल जाता है, वर्डप्रेस एआई टूल्स मिल जाता है और यहाँ पर आपको पूरा का पूरा वेबसाइट बिल्डर मिल जाता है ई कॉमर्स फीचर्स के साथ, ठीक है। तो बहुत अच्छी बात है। और ट्रांजैक्शन फीस भी आपकी जीरो होती है। अगर मान लो कि कोई आपको पेमेंट करता है तो उसकी जो ट्रांजैक्शन फीस आपको पेमेंट गेटवे को देना पड़ता है वो यहाँ पर आपको जीरो लगता है, ठीक है। तो इसीलिए कहते हैं कि WooCommerce hosting थोड़ा सा ज्यादा एडवांस रहता है, फीचर्स के जो है थोड़ा सा एडवांस रहते हैं वो इसीलिए क्योंकि यहाँ पर अगर आप WooCommerce hosting ले लेते हो तो डेफिनेटली आपकी जो कॉस्टिंग है वो और भी ज्यादा कम हो जाती है, क्योंकि आपको हर एक ट्रांजैक्शन पे जो टू परसेंट कमीशन देना पड़ता है जिस भी पेमेंट गेटवे को के थ्रू आप पेमेंट लेते हो, तो वो आपको यहाँ पर नहीं देना पड़ता और ट्वेंटी प्लस पेमेंट गेटवे आपको यहाँ पर अलग से मिल भी जाते हैं, ठीक है। गूगल एनालिटिक्स का इंटीग्रेशन आपको मिल जाता है, बहुत सारे फीचर्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। सिक्योरिटी की बात करें तो DDoS प्रोटेक्शन का एनहांस वर्जन आपको मिलता है, जिससे कि आपकी साइट पे जब भी ट्रैफिक ज्यादा आएगा तो लोग जो बॉट ट्रैफिक का यूज करके अटैक्स करते हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए आपको आपको एनहांस प्रोटेक्शन मिल जाता है। इसके अलावा और भी ज्यादा प्रोटेक्शन के लिए क्लाउडफ्लेयर का नेम सर्वर यूज किया गया है यहाँ पर, तो उससे आपको और भी ज्यादा प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। फ्री डोमेन प्राइवेसी है, कोई भी पता नहीं लगा पाएगा आपका डोमेन किस नाम से रजिस्टर्ड है। और बाकी अगर हम देखें थर्टी डे की मनी बैक गारंटी 99.9% अपटाइम होता है, लेकिन ये चीज सिर्फ बोलने की होती है, आपको यहाँ पे 100% अपटाइम मिलेगा क्योंकि ये क्लाउड होस्टिंग है। सीधी सी बात है, क्लाउड होस्टिंग का डेफिनेशन यही होता है कि 100% अपटाइम, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखें तो टेक्निकल डिटेल्स और भी ज्यादा दी गई, थ्री हंड्रेड सब डोमेन मिलता है, अनलिमिटेड डेटाबेस मिल जाता है, आईनोड आपको 20 लाख से ऊपर मिलता है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली, जितना ज्यादा आईनोड होता है उतना ही बेटर रहता है, ठीक है। अनलिमिटेड डेटाबेसेस है और अनलिमिटेड एफटीपी अकाउंट्स है, अनलिमिटेड कॉन जॉब्स है, गिट एक्सेस है, तो ये सब चीजें जो है बहुत ही ज्यादा मैटर करता है। Cache manager, DNS management, multi PHP versions, ये सब कुछ बहुत ही ज्यादा मैटर करता है। तो यहाँ पे आपको कंप्लीट WooCommerce फीचर के साथ क्लाउड होस्टिंग मिल जाता है। तो छोटे मोटे क्लाउड होस्टिंग के पीछे जाके अपना पैसा आपको वेस्ट नहीं करना है। अब गाइज आप सोच रहे होंगे कि मैंने यहां पर पूरी तरीके से क्लाउड होस्टिंग के बारे में बात बताई, क्या होस्टिंगर WooCommerce hosting प्रोवाइड करता है? तो हाँ गाइज, होस्टिंगर WooCommerce hosting प्रोवाइड करता है, लेकिन होस्टिंगर कभी भी आपको WooCommerce hosting अलग से दिखा के कंफ्यूज नहीं करता है। मैं आपको बता सकता हूं WooCommerce hosting आपको कहां से मिलेगा। आपको सिंपली लिंक पे क्लिक करना है, जो मैं ये जो लिंक आपको प्रोवाइड करवा रहा हूं, इस लिंक को ऐसे कॉपी कर लेना।
ठीक है, यहाँ पे आप पे अपने गूगल क्रोम में आपका पेस्ट कर देना है। ठीक है, पेस्ट करने के बाद आपकी साइट ओपन हो जाएगी। साइट होने के ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे देखिएगा 75% का डिस्काउंट है और यहाँ पर आप आ जाओगे नीचे। नीचे आकर आपको यहाँ पे ई कॉमर्स होस्टिंग पे क्लिक करना है और ये जो यूआरएल आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस यूआरएल में जहां पे ई लिखा हुआ है, ई कॉमर्स का ई, यहाँ पर आपको वू लिख देना है। WooCommerce हो गया ये, डब्ल्यू ओ ओ, ई की जगह डब्ल्यू ओ ओ लिख देना है और ये WooCommerce hosting हो जाएगा। अब आपको लास्ट में क्लिक करके एंटर कर दो आप। तो अब आप देख सकते हो best WooCommerce hosting, यहाँ पर आप देखते हो WooCommerce hosting के अलग प्लान्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भी आपको जो मिलता है वो WooCommerce hosting के अंदर क्या है, क्लाउड होस्टिंग ही है। ठीक है, अब वही चीज है क्लाउड होस्टिंग वाला, वो सेम प्लान जो है आपको यहाँ पे देखने को मिला, तीन जीबी रैम, टू कोर सीपीयू अलग से रखा हुआ है। ये सिर्फ इसलिए रखा हुआ है कि जो लोग WooCommerce hosting देख के ही खरीदेंगे उन लोगों के लिए गाइस। लेकिन बाकी अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको एक और एक्स्ट्रा प्लान मिल जाता है वू स्टार्टर। ठीक है, वू स्टार्टर में आपको सौ जीबी का एसएसडी स्टोरेज मिलता है, हंड्रेड जीबी हंड्रेड वेबसाइट मिल जाते हैं, वन जीबी रैम और one core CPU. Guys one GB RAM और one core CPU shared hosting की कॉन्फ़िगरेशन होती है। WooCommerce hosting के लिए कुछ एक्स्ट्रा चाहिए ना, तो एक्स्ट्रा कहाँ है यहाँ पे, नहीं है एक्स्ट्रा। तो इसलिए हाईली रिकमेंड करूंगा मैं आपको कि अगर आप लेते हो तो होस्टिंग में जाओ, क्लाउड होस्टिंग प्लान को ही लो। ठीक है, क्योंकि यहां पर आपको क्लाउड होस्टिंग के एक्स्ट्रा फीचर मिलता है। अगर आपको अभी मैंने जो WooCommerce hosting बताया ना, इसके अंदर आप जाओगे तो आपको WooCommerce hosting मिलेगा सिक्स हंड्रेड नाइनटी नाइन रुपीज। ये क्लाउड होस्टिंग नहीं है, ये कहीं से भी क्लाउड होस्टिंग नहीं है, ये सिंगल सर्वर पर रखा जाता है। तीन जीबी रैम, टू कोर सीपीयू सब ठीक है, लेकिन ये क्लाउड होस्टिंग नहीं है, है ना, ये क्लाउड के नेटवर्क पे नहीं होगा। आपको यहाँ पर जो 99% का अपटाइम मिलता है वो 99% का ही अपटाइम मिलेगा, 100% का अपटाइम नहीं मिलेगा, है ना। तो यहाँ पर अब आप सोच रहे हो कि 99 और 100 में डिफरेंस क्या है। गाइस 99 जो होता है, 99 जो होता है सबसे लो होता है, 98 तो दुनिया में कोई होता ही नहीं है। सारे के सारे जो अपटाइम होते हैं वो 99.95 से शुरू होते हैं। हाँ, कभी-कभी किसी किसी होस्टिंग की 99.65 तो चला जाता है, वो सबसे खराब होता है। 99.65 जो होता है ना सबसे खराब होता है। 99.65 से 100 के बीच में जो डिफरेंस है ना वो बहुत बड़ा डिफरेंस है। आप मान के चलो एक रुपए में और एक करोड़ रुपए में जो डिफरेंस होता है ना, आप ही मान लो इतना फर्क पड़ जाता है। इसलिए 99 को देख के कभी भी हमें ये नहीं सोचना कि 99 ओह बहुत बढ़िया है, नहीं, 99.95 से बढ़िया होना शुरू होता है, है ना। 99.95 से अच्छा होना शुरू होता है, उससे नीचे जितना भी होता है, 99.90 से नीचे जितना भी हो खराब है। 99.90 से लेकर अगर हम देखा जाए तो बेटर होना तो 99.95 के ऊपर अगर कोई भी होस्टिंग अपना अपटाइम प्रोवाइड करवाता है तो बहुत ही बढ़िया है। तो इसलिए कहता हूं कि क्लाउड होस्टिंग लो, क्योंकि यहां पर आपको 100% का अपटाइम देखने को मिलता है, plus two months free, free domain सब कुछ आपको मिल जाता है। यहां पर आपको हर प्लान के साथ 2 महीने फ्री मिल जाता है। तो गाइज ये है proper WooCommerce hosting plus cloud hosting भी, तो दोनों चीजों का पावर आपको एक ही जगह मिल जाता है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि ये ई कॉमर्स वेबसाइट्स के लिए सबसे बढ़िया है, है ना। सो गाइज ये थी सारी कहानी WooCommerce hosting की। अब हम एक बार होस्ट एडवाइस पे चले जाते हैं, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि होस्ट एडवाइस में मैं आपको बताऊंगा कि क्या रिव्यू चल रहा है अभी। ठीक है, होस्ट एडवाइस की साइड पे चले जाएंगे, यहाँ पर लिख देंगे होस्टिंगर और यहाँ पे क्लिक कर लेंगे हम। तो आप देख सकते हो 4.6 का यहाँ पर रिव्यू। अगर हम साइट पे जाके देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो 4.5 है। ठीक है, ये अभी अपडेट साइट पे नहीं किया है, लेकिन यहाँ पर अपडेट हो चुका है। यहाँ पर आपको 4.6 का रिव्यू मिला है। तो 5 आउट ऑफ 5 4.6 रिव्यू बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। जबकि यहाँ पर आप देख सकते हो रिव्यू कितने लोगों ने डाला है, 2430 लोगों ने रिव्यू डाला है, फिर भी ये रिव्यू खराब नहीं हुआ है कभी भी। तो इसलिए होस्टिंगर जो है सबसे बढ़िया आपको WooCommerce hosting प्रोवाइड करवाता है। ठीक है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप डायरेक्टली जाके वहां से परचेस कर सकते हैं। मेरा सजेशन मैं आपको कहूंगा कोई प्लान परचेस करो 4 साल के ले लो, क्योंकि कॉस्टिंग कम पड़ती है, उसके बाद रिन्यूअल की कॉस्ट बढ़ जाती है। ठीक है, सिंपल सी बात है, 4 साल कम पैसे में निकाल पाओ तो बहुत ही बढ़िया है, है ना। तो सिंपल सी चीज है, कोई भी प्लान लो 4 साल के ले लो। और रिक्वायरमेंट मेरे हिसाब से ज्यादातर लोग जो है क्लाउड स्टार्टअप लेते हैं, आपके लिए भी क्लाउड स्टार्टअप ही सबसे बढ़िया है। और अगर आप किसी भी प्लान से अपग्रेड कर रहे हो तो क्लाउड प्रोफेशनल में अपग्रेड करो, क्लाउड स्टार्टअप में अपग्रेड मत करो। और इंस्टीट्यूट है, कोई भी आपका एमएनसी वगैरह है, कॉलेज की वेबसाइट वगैरह है, तो आप जो है क्लाउड एंटरप्राइज करो। और गवर्नमेंट साइट वगैरह होता है तो उसके भी केस में भी आपको क्लाउड एंटरप्राइज लेना चाहिए। ठीक है गाइस, तो उम्मीद है कि सारी चीजें आपको समझ में आ गई। फिर भी आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, ताकि जब भी कोई वीडियो हो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा, पसंद वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल, इसमें हर वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।